हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि विंडो update करने में पैसे क्यों कट रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया है कि भाई मैं तो विंडो update कर रहा हूँ लेकिन चार्ज लग रहे हैं और पैसे कट रहे हैं। तो आज के वीडियो में इसका जो है जवाब दिया जाएगा क्यों कट रहे हैं और कैसे आप जो है बिना पैसे कटे जो है अपने विंडो को update कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि और भी कई सारे क्वेश्चन जो है कमेंट किए गए हैं वीडियो पर, तो उसके भी जो है आंसर मैं इस वीडियो में दे दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बता तो देता हूँ, कुछ क्वेश्चन मैंने यहाँ से चूज किए हैं, जैसे कि विंडो 10 update पुश है तो कैसे उसको Resume करें, विंडो 70% update होकर रुक जाता है, विंडो update आया है पर कैसे करें, डिवाइस मैनेजर में Bluetooth नहीं दिख रहा है, Bluetooth ढूंढने का नया तरीका बता दीजिए, विंडो update करने में पैसे कट रहे हैं क्या करें, इसका तो अपन तो बताना ही है। विंडो update करने में ज़्यादा डेटा क्यों लग रहा है भाई, इसका भी जवाब दो, इसका भी बता दें क्यों डाटा जो है ज़्यादा लग रहा है। और, और उसके बाद लास्ट में है Bluetooth इंस्टॉल कैसे करें। तो सबका जो है स्टेप बाय स्टेप जो है मैं आपको आंसर दूंगा। तो सबसे पहले विंडो 10 update पुश है तो क्या करें, तो भाई विंडो update पुश है तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है भाई। आपको पहले सबसे बढ़िया जो है आप जाइए पहले सेटिंग में जाइए, यहाँ पर विंडो update आप करते हैं वहाँ पर सेटिंग ओपन कर लीजिए। और सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, विंडो update एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करना है, windows setting में चले जाना है। जैसे कि आप लोग अगर विंडो update कर रहे होंगे तो आपको पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पर विंडो सिक्योरिटी update जो है यहाँ पर आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, मेरा जो है सिस्टम update है, तो यहाँ पर बोला है चेकिंग, ये कि you are up to date, ठीक है। आप देख रहे हैं यस्टरडे 7, तो ये हमारा सिस्टम जो है update है। अब यहाँ पर चेक फॉर update क्लिक करेंगे तो नया update आप जो है चेक कर सकते हैं कि आपके सिस्टम में कोई नया update है। तो मान लीजिए हमने जो है इस पर क्लिक करते हैं तो ये चेकिंग करेगा, यदि आपके laptop में डेटा होगा, इंटरनेट कनेक्शन होगा, तो ये चेक करके बताएगा कि आपके पास जो है कोई विंडो update है कि नहीं, ठीक है। और बेसिकली कई सारे लोगों ने पूछा है कि भाई पुश हो गया है तो उसको Resume कैसे करें, तो इसके लिए आपको सीधे नीचे स्क्रॉल करके जाइए, नीचे अगर आपको पुश होगा तो यहाँ पर देखिए ये पुश update फॉर 7 डे के लिए यहाँ पर पुश है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जो है इसको Resume कर देना है, ठीक है। बाकी नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो क्या था, विंडो 75% होकर रुक जाता है। तो भाई 75% होकर रुक जाता है उससे कोई दिक्कत नहीं है। अगर कुछ देर में वो 75 से 76% नहीं हो रहा है तो आप समझ लो कि आपका डेटा ख़त्म हो गया है, इसके लिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। अगले दिन जब भी आपका जो डेटा आएगा, ठीक है, तो आप उसको Resume करके update कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए भाई ये जो है ये विंडो का जो है सिक्योरिटी इंटेलिजेंस update आया हुआ है और इंस्टॉल हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर update एक है, ठीक है ना। और उसके बाद जो है हम जाने वाले हैं क्यों ज़्यादा डेटा लग जाता है, यहाँ पर क्वेश्चन आया था कि विंडो update करने में ज़्यादा डाटा क्यों लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए व्यू अपडेट सिक्योरिटी पर अपडेट हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा। देखिए आपके laptop में जब आप Windows 10 update करें या Windows 7 update करें, कोई भी मतलब विंडो वर्जन update करते हैं, फिलहाल ये Windows 10 वर्जन है, देख सकते हैं। तो यदि आप update कर रहे हैं तो आपके पीसी में कई सारे update आ चुके होते हैं विंडो के, ठीक है, कई सारे update आ चुके होते हैं, जैसे ड्राइवर update हो गया और या फिर सिक्योरिटी update हो गया या फिर कुछ और नए फीचर्स का update आ गया, तो काफ़ी सारे update पड़े रहते हैं। तो जब आप एक बार जो है जब चालू कर देते हैं update करने के लिए, इंस्टॉल करने के लिए चालू करते हैं, तो आपको पता नहीं होता और सारे update एक साथ शुरू हो जाते हैं, तो इसलिए ज़्यादा डेटा लगता है, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों को समझ नहीं आ रहा क्यों भाई हमारा तो दो जी बी हो गया, एक जी बी हो गया, लेकिन update नहीं हुआ। तो इसलिए होता है क्योंकि काफ़ी सारे update पहले से अवेलेबल होते हैं। अब यहाँ पर देख लीजिए मेरे कितने हैं, क्वालिटी update 7 हैं, ठीक है। इसको थोड़ा शॉर्ट करें तो फीचर update 1 है, क्वालिटी update 7 है, ड्राइवर update 1 है, डिफिनेशन update 50 है, अदर अपडेट्स 2 है। तो इस तरह से कितने सारे हो गए, 50, दो बावन, तिरपन और सात साठ, इकसठ, इतने update हो गए। तो आपको जो update करना है सबसे ज़्यादा जरूरी तो क्वालिटी update होता है, ड्राइवर update होता है, फीचर्स update होता है, ये तीन होता है। तो तीन आप कर लीजिए, ये डिफिनेशन update है, इसको पुश करके रखिए, ठीक है। आपको समझ में आ गया क्यों, क्यों ज़्यादा डेटा लगता है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अभी देखिए यहाँ पर देखिए ये बता रहा है इस तरह से रीस्टार्ट रिक्वायर। यदि आपका डेट जो है विंडो update होने पर ऐसे रुक जाता है तो यहाँ पर आपको अपने पीसी को यानी laptop को रिस्टार्ट करने की ज़रूरत है। रिस्टार्ट करने के बाद जो है वो ऑटोमेटिक जो है जो है स्टार्ट हो जाएगा और अच्छे से हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन था क्या कि ये तो हो गया विंडो update क्यों रुक जाता है, update आया है पर कैसे करें। भाई यहाँ पर आपको बताने की ज़रूरत है कि विंडो update आया है अगर, तो आपको सामने यहाँ पर मिल जाएगा update करने के लिए, तो सीधे आप जो है इसको क्लिक कर सकते हो और update शुरू कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर सामने यहाँ पर देखो विंडो update, यहाँ पर देख रहे हो विंडो update है, इस पर आप क्लिक करोगे तो जो भी update होगा आपको यहाँ पर बोलेगा update करने के लिए स्टार्ट update नाउ, तो उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर फिलहाल मेरा जो update जो है हो चुका है, इसलिए यहाँ पर नहीं दे रहा है। यहाँ पर रिस्टार्ट नाउ का दे रहा है। रिस्टार्ट करने के बाद जब भी आप विंडो update करो तो एक बार रिस्टार्ट जरूर करो, ठीक है। और नेक्स्ट है Bluetooth ढूंढने का नया तरीका। भाई Bluetooth ढूंढने का नया तरीका यही है कि आप जो है ना यहाँ पर Bluetooth टाइप कर दो, ठीक है। जैसे टाइप करोगे, क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है Bluetooth एंड अदर डिवाइस आ जाएगा। सीधे आप यहाँ से Bluetooth ऑन करके यहाँ से अपने Bluetooth डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी हो गया। अभी क्या बाकी रह गया भाई, डिवाइस मैनेजर में Bluetooth नहीं दिख रहा है, कैसे पता करें? तो भाई इसके लिए आपको डिवाइस मैनेजर ओपन करना पड़ेगा। तो मैं भी यहाँ पर डिवाइस मैनेजर ओपन करता हूँ। डिवाइस मैनेजर कहाँ पर है भाई?
यहाँ पर डिवाइस मैनेजर ओपन करते हैं। तो डिवाइस मैनेजर में आपको जो है विंडो कैसे आपको क्या करें, Bluetooth जो है आपको नहीं दिख रहा है। तो भाई यहाँ पर क्यों नहीं दिखेगा, होगा तो ज़रूर दिखेगा, ठीक है। मैंने आपको बताया कि ये डिवाइस मैनेजर में है, Bluetooth अगर होगा तो पता चल जाएगा। तो ये मेरा डिवाइस मैनेजर जो इसको मैंने ओपन किया है, ठीक है। और यहाँ पर हम देखते हैं, अगर आपके डिवाइस मैनेजर में Bluetooth नहीं है तो यहाँ पर देखो कि हार्डवेयर इंस्टॉल नहीं है। देखिए ये रहा Bluetooth, यहाँ पर कई काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि डिवाइस मैनेजर में नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर Bluetooth दिखेगा ऐसे, ये देखो, और ये Bluetooth ड्राइवर जो यहाँ पर इंस्टॉल है। तो ये आपको जो दिख रहा है बैटरी के नीचे Bluetooth और ये Bluetooth ड्राइवर। तो यहाँ पर देखिए डिवाइस मैनेजमेंट में अगर ये नहीं दिख रहा है, इसका मतलब जो है हार्डवेयर आपको जो है laptop में जो है इंस्टॉल नहीं है। और अगर आपको Bluetooth, ये भी क्वेश्चन आया था कि Bluetooth ड्राइवर Bluetooth इंस्टॉल कैसे करें, तो यदि Bluetooth नहीं है तो आपको ज़रूरत है या तो आप जाओ वहाँ पर जो है laptop में इंस्टॉल करवाओ हार्डवेयर, Bluetooth डलवाओ, तो ज़्यादा महंगा पड़ जाता है, या तो laptop के साथ ही आता है। और यदि नहीं तो आपको जो है एक Bluetooth डोंगल होता है, यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, Bluetooth डोंगल गूगल में जाओ सर्च करो। फिलहाल मैं पिछले वीडियो में बताया था कि Bluetooth डोंगल जो है कैसे यूज करता है, तो यहाँ पर सर्च करो Bluetooth डोंगल फॉर पीसी, ठीक है। जैसे सर्च करोगे तो यहाँ पर जो है ये देखो, ये साइड, ये जो आ रहा है साइड में, ये सब डोंगल है। देखो ये यहाँ पर 208 बाट का है, तो कम से कम चार पाँच सौ रुपये का मिलेगा। इसको आप लगा लोगे तो आपके laptop में जो है Bluetooth चलने लगेगा। ये देखो इस तरह से मिलता है, सिंपली आपको यूएसबी की तरह मिलेगा, उसमें लगाकर यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया Bluetooth डोंगल की बात। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था जब सबसे ज़्यादा ज़रूरी था, विंडो update करने में पैसे कट जा रहे हैं, क्या करें, ठीक है। सारे क्वेश्चन का हो गया है। और विंडो update करने में पैसे क्यों कट रहे हैं, तो भाई पैसे क्यों कट रहे हैं इसके बता दे रहा हूँ मैं। आपको क्या करना है, आपको पहले जो है सेटिंग में जाना है, सेटिंग पर क्लिक करो, ओपन करो इसको। और यदि आपके मतलब विंडो update करने में पैसे कट रहे हैं उसके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ से जो है पहले जाओ विंडो एंड सिक्योरिटी में जो भी होता है विंडो update का। इसके बाद यहाँ पर जो है एक होता है एडवांस सेटिंग, यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे जाओगे तो ये देखो एडवांस ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करो और यहाँ पर देखो ये लिखा हुआ है download update over meter connection extra charges में अप्लाई। तो ये क्या है आपका यहाँ पर ये ना ये ऑन होगा, इसको जाकर आपको ऑफ कर देना है इसे, ठीक है। इसको ऑफ कर दोगे तो आपका कोई भी पैसा नहीं कटेगा और बिना पैसा कटे जो है आपका जो है विंडो update हो जाएगा। तो ये कुछ सेटिंग्स है, यहाँ पर देखो ये सारा कुछ ऑफ है, आपको अपडेट वो जो है ऑन करने की ज़रूरत जो नहीं है, ठीक है। तो इसको जो है आप ऑन है तो इसको ऑफ कर दोगे तो पैसे नहीं कटेंगे, ठीक है भाई। और अब भी मुझे लगता है कि आपको सारे क्वेश्चन को जो है आंसर मिल चुका है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो। Thank you so much for watching. और ऐसे वीडियो चाहते हो तो कमेंट नीचे करो कि आपको और भी कोई दिक्कत आ रही है तो नीचे क्वेश्चन का आंसर जो है मैं आपको देता रहूँगा। Thank you so much for watching.